टोक्यो उलम्पिक 2020 भारत के लिए पहला मेडल लाकर मीराबाई चानु ने पूरे भारत वाशी को प्राउट फील कराया है 26 वर्षिय 49 किलोग्राम की वर्ट कैटेगरी में मीराबाई चानु ने क्लीन एवजर्क में 115 किलोग्राम और स्नैच में 87 किलोग्राम से कुल 202 किलोग्राम वजन उठाकर रज़त पदक अपनी नाम किया है इससे पहले सन 2000 में कर्णम मलेश्वरी ने सिर्णी ओलामपिक में देश के लिए भारत ओलन में कास्य पदक जीता था दोस्तो मीरबायचानू का जन्म आठ अगस्त 1994 को मनिपूर के नौंगपिक काक्चिंग गाउं में हुआ मीरबायचानू का जीवन बहुत ही गरीबी भरा रहा और बहुत संघर्स भरा रहा मीरबायचानू को बचपन में जलावन की लकडियां चुनने के लिए जंगल तक में जाना पड़ता था बचपन से ही बारी वज़न उठाने के महारत हाशिल की हुई थी और वो बचपन में आर्चर एक तिरंदाज बनना चाहती थी परकच्छा आठवी में आकर उन्होंने मसहूर वेट लिप्टर कुंजरानी देवी के बारे में पढ़ा और अपना लक्ष बदल दिया 2014 में ग्लासगो कॉमन वेल्थ गेम्स में 48 किलोग्राम कैटेगरी में उन्होंने भारत के लिए सिल्वर पदक जीता और रगतार अच्छे परदर्शन करने के बाद रियो ओलम्पिक्स के लिए क्वालिफाई किया पर उमीद से विपरीत रियो में उनका परदर्शन बेहद निरासजनक रहा और अपनी क्लीन एवजर्क के तीनों प्रयास में वे असफल रही वे अपनी इस असफलता से इतना तूट गई थी कि वो खेल से दूरी तक बनाने का निर्ने ले लिया था पर उनकी मा के होसला बढ़ाने के कारण वो दुबारा से प्रयास करना सुरू किया उन्होंने और लक्ष रखा टोकियो ओलम्पिक्स का नतीजा आपके और हमारे सामने में क्लीन एवजर के विश्व रिकार्ड होल्डर 119 किलोग्राम और टोकियो ओलम्पिक्स की सिल्वर पदक विजेता मीरा बाय चानों को बहुत बहुत बधाई